Hey everyone, welcome to Replica World. आज हम पढ़ने वाले हैं oogenesis process के बारे में, तो चलिए शुरू करते हैं। oogenesis process क्या होती है? oogenesis यानी कि एग का फॉर्मेशन, यानी एग का सिंथेसिस। तो हम लोग ये बात जानते हैं कि जो फीमेल्स होती हैं उसके गैमेट को हम लोग क्या बोलते हैं, एग बोलते हैं या फिर ओवा बोलते हैं। तो जहां पर डबल ओ आपको दिखेगा, ठीक है, किसी भी टर्म में जब आपको डबल ओ दिखेगा तो आप समझ जाइएगा कि यहाँ पे फीमेल गैमेट से रिलेटेड कुछ बात है। तो हम लोग आज पढ़ने वाले हैं oogenesis. तो हम लोग जानते हैं oogenesis का मतलब होता है फॉर्मेशन ऑफ ओवा और एग, ठीक है। तो क्योंकि ये फीमेल में प्रोसेस होती है तो फीमेल में होती कहाँ है ये, इसका साइट क्या है? तो साइट ऑफ oogenesis क्या है? गोनैड्स। हम लोग जानते हैं कि जो गैमेट फॉर्मेशन होते हैं वो गोनैड में होता है, ठीक है, गोनैड में होता है। तो फीमेल में जो गोनैड्स होते हैं वो होते हैं ओवरी। फीमेल में जो गोनैड होते हैं वो होते हैं ओवरी, मेल में जो गोनैड होते हैं वो होते हैं टेस्टीज। तो फीमेल में गोनैड होते हैं हमारी जो ओवरीज होती हैं, तो जो फीमेल होती है उसके पास दो ओवरी होती हैं। हम बात करें ह्यूमंस की अभी, तो ह्यूमंस में जो फीमेल्स होती हैं उनके पास दो ओवरीज होती हैं, यानी कि पेयर ऑफ ओवरी होती है, ठीक है। तो इस तरीके से साइट तो क्या है हमारी ओवरी, ठीक है। अब जो हमारी oogenesis की प्रोसेस है वो समवॉट डिफरेंट है स्पर्मेटोजेनेसिस की प्रोसेस से। पहली वीडियोस में हम लोग स्पर्मेटोजेनेसिस ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, तो अब oogenesis हमें पढ़ना है। तो oogenesis बहुत डिफरेंट है हमारी स्पर्मेटोजेनेसिस से, तो हम समझेंगे कैसे, ठीक है। तो जो हमारी oogenesis होती है बेसिकली उसमें तीन स्टेप्स होते हैं। पहला स्टेप होता है उसका मल्टीप्लिकेटिव फेज या मल्टीप्लिकेशन फेज। दूसरा स्टेप होता है ग्रोथ फेज और तीसरा स्टेप होता है मैच्योरेशन फेज। तो इस तरीके से ये तीन फेजेस होते हैं या तीन स्टेजेस होते हैं oogenesis process के, ठीक है। तो oogenesis process में एक्चुअली देखो क्या होता है कि अगर हम बात करें स्पर्मेटोजेनेसिस की, तो स्पर्मेटोजेनेसिस कब स्टार्ट होता है? जब वो जो बॉय होता है वो मैच्योरिटी अटेन कर लेता है, यानी कि प्यूबर्टी उसमें आ जाती है और वो सेक्सुअली मैच्योर हो जाता है, ठीक है। तब वो क्या करता है, उसकी बॉडी में क्या होता है, स्पर्मेटोजेनेसिस स्टार्ट होती है। जबकि oogenesis में ऐसा कुछ नहीं होता। oogenesis process जो होती है वो फीटल स्टेज में ही स्टार्ट हो जाती है, यानी कि जब जो गर्ल होती है, जब वो एक फीटस होती है, उसी टाइम पे जो oogenesis process होती है वो स्टार्ट हो जाती है। तो एक मेन डिफरेंस तो यही हो जाता है स्पर्मेटोजेनेसिस और oogenesis में, ठीक है। तो अब हम चलते हैं oogenesis की तरफ कि oogenesis में क्या-क्या चीजें होती है, क्या सीक्वेंस होता है इवेंट्स का, ये देखते हैं।
तो oogenesis की अगर हम बात करें तो जैसा मैंने आपको बताया कि oogenesis कब से स्टार्ट हो जाते हैं, फीटल स्टेज से। तो अब ये स्टार्ट कहाँ से होते हैं, कौन से सेल्स होते हैं जो कि हमारा एग बनाना शुरू करते हैं। तो एक्चुअली होता क्या है कि जो हमारी ओवरी होती है उसकी जो एपिथेलियम होती है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, जर्मिनल एपिथेलियम। तो ओवरी की जो जर्मिनल एपिथेलियम होती है उसमें कुछ ऐसे सेल्स होते हैं जो कि बाकी सेल्स से बड़े होते हैं, यानी कि लार्ज होते हैं। तो जर्मिनल लेयर के कुछ सेल्स जो कि बाकी सेल्स से बड़े होते हैं वो जर्मिनल सेल्स की तरह काम करते हैं, जर्म सेल्स की तरह काम करते हैं और उनसे ही फिर फर्दर क्या बनता है, एग बनता है, ठीक है। तो जर्मिनल एपिथेलियम के कुछ सेल्स जो कि दूसरों से बिगर होते हैं। तो ये तो बात हो जाती है हमारे जर्म सेल्स की, ठीक है। अब जर्म सेल्स क्या होते हैं, अपना प्रोसेस करना स्टार्ट कर देते हैं फीटल स्टेज में ही। जब जो एक फीमेल फीटस होता है वो 25 वीक्स का होता है तभी ही oogenesis की जो प्रोसेस होती है वो स्टार्ट हो जाती है। एक्चुअली होता क्या है कि यहाँ पर माइटोटिक डिवीजन होता है, माइटोटिक डिवीजन से बहुत सारे उगोनिया यहाँ पर बन जाते हैं, ठीक है। तो अब हम चलते हैं पहले वाली स्टेज पे जो है हमारी मल्टीप्लिकेशन फेज, ठीक है। तो हम देखते हैं कि मल्टीप्लिकेशन फेज में आखिर होता क्या है। तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि जो जर्म सेल्स होते हैं, ठीक है, वो माइटोटिकली डिवाइड करना शुरू कर देते हैं, यानी उनकी, उनमें माइटोसिस हो जाती है और माइटोसिस से वो अपना नंबर बढ़ा लेते हैं। तो एक्चुअली में होता क्या है, जो हमारे उगोनिया होते हैं, ठीक है, जो हमारे उगोनिया होते हैं वो क्या होते हैं हमारे, या हम कह सकते हैं जो हमारे जर्म सेल्स होते हैं वो क्या होते हैं, हमारे डिप्लॉइड होते हैं, यानी कि टू एन होते हैं। फिर जो उगोनिया होते हैं वो कैसे बनते हैं, इनमें माइटोसिस होती है बहुत बार, जिससे हमारे उगोनिया बनते हैं और उगोनिया भी क्या होते हैं, हमारे डिप्लॉयड होते हैं। तो एक्चुअली मल्टीप्लिकेशन फेज में क्या होता है, जो हमारे जर्म सेल्स होते हैं वो बहुत बार डिवाइड करते हैं, उनमें माइटोसिस होती है जिससे कि उगोनिया बन जाते हैं बहुत सारे। क्या बन जाते हैं, उगोनिया बन जाते हैं। और उगोनिया क्या होते हैं, डिप्लॉयड होते हैं, क्योंकि जर्म सेल्स भी डिप्लॉयड होते हैं और जर्म सेल्स में खाली माइटोसिस हुआ है, ठीक है, रिडक्शन डिवीजन नहीं हुआ है, तो इसलिए उगोनिया भी क्या होंगे, डिप्लॉयड होंगे। तो जितने भी ये उगोनिया होते हैं, जितने भी एक फीमेल बॉडी में बनने होते हैं वो ऑलरेडी फीटल स्टेज में बन चुके होते हैं, ठीक है। आगे फिर मैच्योरिटी में जाके या बर्थ के बाद कोई उगोनिया नया नहीं बनता है, जितने बनने होते हैं उतने उगोनिया ऑलरेडी बन चुके होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर मल्टीप्लिकेशन फेज में सिर्फ इतना होता है कि उगोनिया बनते हैं माइटोसिस से, ठीक है। बहुत सारे डिवीजन होते हैं जैसे कि बहुत सारे उगोनिया बन जाते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से जितने भी उगोनिया होते हैं वो बन चुके होते हैं फीटल स्टेज में। फिर हम लोग आते हैं ग्रोथ फेज में, ठीक है, हम लोग आते हैं ग्रोथ फेज में। तो ग्रोथ फेज में आने से पहले कुछ और इंपॉर्टेंट चीजें हैं, जैसे कि जो हमारा उगोनिया होता है, ठीक है। तो जो हमारा उगोनिया होता है वो बन चुका होता है ऑलरेडी, बहुत सारे बन चुके होते हैं, लगभग एक ओवरी में दो मिलियन उगोनिया हो सकते हैं, ठीक है। इस तरीके से दूसरी में भी इतने हो सकते हैं, तो इतने सारे होते हैं, ठीक है। तो अब इसमें क्या होता है, जो हमारा उगोनिया होता है ये एक पार्ट होता है एग नेस्ट का, ठीक है। हमारी जो ओवरी होती है उसमें एक स्ट्रक्चर होता है जिसको हम लोग एग नेस्ट बोलते हैं, तो ये उगोनिया उसका पार्ट ही होता है, ठीक है, ये उगोनिया उसका पार्ट होता है। तो यहाँ पे क्या होता है एक्चुअली ग्रोथ फेज में बच्चों, ग्रोथ फेज में क्या होता है कि एक उगोनिया आता है, ठीक है, एक उगोनिया आता है पहले, मतलब वन बाय वन चीजें चलती हैं, ये एक उगोनिया आता है और वो जो उगोनिया हमारा होता है वो साइज में ग्रो करना स्टार्ट कर देता है, ठीक है। वो उगोनिया साइज में ग्रो करना स्टार्ट कर देता है और बाकी उगोनिया से थोड़ा बड़ा हो जाता है। तो यहाँ पे ग्रोथ फेज में केवल इतना होता है कि वो जो होता है वो अपने साइज से बड़ा होने लगता है, ठीक है, साइज से बड़ा हो जाता है वो अपने। और साथ साथ में क्या होता है कि जो हमारा एग नेस्ट से जो हमारा उगोनिया आया है वो साइज में बड़ा हो गया है, साथ साथ में आसपास के जो सेल्स होते हैं एग नेस्ट के वो आसपास सराउंड करने लगते हैं उगोनिया को। क्या करने लगते हैं, आसपास सराउंड करने लगते हैं और वो एक शीथ बना लेते हैं। क्या बना लेते हैं, शीथ बना लेते हैं, फॉलिक्यूलर शीथ बना लेते हैं, जिससे ही फिर आगे चल के हमारा हमारा फॉलिक्यूल बन जाता है। यानी जो हमारा फॉलिक्यूल होता है उसके अंदर ही फिर जो हमारा आ, हम कह सकते हैं ऊसाइट होता है वो होता है, ठीक है। प्राइमरी ऊसाइट के आसपास जो शीथ बनती है जिससे कि एक फॉलिकल बनता है, उस फॉलिकल को हम लोग क्या बोलते हैं, प्राइमरी फॉलिकल बोलते हैं। तो वो चीज हम लेटर ऑन बात करेंगे। तो ग्रोथ ग्रोथ फेज में खाली ग्रोथ होगी। अब नेक्स्ट हम आते हैं, नेक्स्ट है हमारा मैच्योरेशन फेज। तो मैच्योरेशन फेज में क्या होता है बच्चों, तो मैच्योरेशन फेज में क्या होता है, देखो अब ये जो हमारा फॉलिकुलर शीथ के अंदर यानी फॉलिकल के अंदर ये हमारा क्या है, उगोनिया है, ठीक है। ये जो हमारा उगोनिया है, अब इसमें क्या होगा, oogenesis process होना स्टार्ट हो जाएगी। तो मैच्योरेशन फेज में क्या होता है, डिवीजन की जो प्रोसेस होती है वो स्टार्ट हो जाती है। तो हमें पता है कि मैच्योरेशन फेज में या oogenesis में कौन सा डिवीजन होता है बाद में, मियोसिस। क्या होता है, मियोसिस। मियोसिस क्या होता है बच्चों, मियोसिस होता है रिडक्शन डिवीजन। यहाँ पे क्या होता है, क्रोमोसोम का नंबर जो होता है हाफ हो जाता है। कोई चीज अगर डिप्लॉयड होगी तो वो क्या हो जाएगी, हैप्लॉइड हो जाएगी। जैसे अगर हमारे अंदर 46 क्रोमोसोम है तो मियोसिस होने के बाद 23 रह जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होगा, मैच्योरेशन फेज में रिडक्शन डिवीजन होना स्टार्ट हो जाएगा। तो मैच्योरेशन फेज में क्या होता है, देखो जो हमारा फॉलिकल्स जो हमारी बनी थी, बहुत सारी फॉलिकल्स बनी थी, उसमें से बहुत सारी ऐसी फॉलिकल्स होती हैं जो कि बर्थ और प्यूबर्टी के बीच में डीजनरेट हो जाती हैं, ठीक है। तो जैसे कि मैंने आपको बताया था कि कुछ टू मिलियन फॉलिकल्स होती हैं, ठीक है, टू मिलियन फॉलिकल्स होती हैं एक ओवरी में।
पर जब वो बच्चा जन्म ले लेता है और जब तक वो मैच्योर होता है सेक्सुअली, तब तक बहुत सारी ओवरीज, जो बहुत सारी हमारी क्या होती हैं, प्राइमरी फॉलिकल्स होती है, वो डीजनरेट हो जाती हैं। खैर, हम लोग बात कर रहे थे मैचुरेशन फेज की। तो मैचुरेशन फेज में क्या होता है, अब ये जो हमारा ओगोनिया है इसमें डिवीजन होना स्टार्ट हो जाता है, ठीक है। क्या होता है, डिवीजन होना स्टार्ट हो जाता है। तो हमें पता है कि मियोसिस जो होती है, मियोसिस में दो स्टेजेस होती हैं, एक होती है मियोसिस फर्स्ट और एक हमारी होती है मियोसिस सेकंड। तो सबसे पहले मियोसिस फर्स्ट होती है, ठीक है। तो क्या होता है मैचुरेशन फेज में जो हमारा ऊगोनिया होता है इसमें जो कि साइज में ग्रो कर चुका है, ठीक है, इसमें क्या होता है मियोसिस फर्स्ट होती है और मियोसिस फर्स्ट इसमें क्या होती है, स्टार्ट हो जाती है। तो जब मियोसिस फर्स्ट इसमें स्टार्ट हो जाती है तो उस टाइम पे क्या होता है कि स्टार्ट होने के बाद डाइकाइनेसिस में वो अटक जाती है, ठीक है। तो जैसे कि हम लोग जानते हैं कि जो हमारा मियोसिस होता है उसमें बहुत सारी स्टेजेस होती हैं, जैसे कि प्रोफेज, मेटाफेज, एनाफेज, टीलोफेज, ये सब चीजें होती है ना। तो मियोसिस फर्स्ट में जो प्रोफेज फर्स्ट होता है, यानी जो स्टार्टिंग की स्टेज होती है प्रोफेज फर्स्ट, तो मियोसिस फर्स्ट के प्रोफेज फर्स्ट में जो डाइकाइनेसिस स्टेज होती है, डाइकाइनेसिस स्टेज होती है, उस पर ही जाकर जो हमारा ये डिवीजन होता है ये अरेस्ट हो जाता है। तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि मैचुरेशन फेज में मियोसिस फर्स्ट स्टार्ट हो जाती है उगोनिया में। स्टार्ट होने के बाद मियोसिस फर्स्ट की प्रोफेज फर्स्ट में जो डाइकाइनेसिस स्टेज है उस पर ही ये डिवीजन अरेस्ट हो जाता है, उस पर ही रुक जाता है। तो अब ये जो डिवीजन रुक गया है तो ये जो हमारा उगोनिया है इससे हमारा क्या बन गया है, प्राइमरी ऊसाइट। क्या बन गया है, प्राइमरी ऊसाइट बन गया है, ठीक है। ये प्राइमरी ऊसाइट हमारा बन गया है और प्राइमरी ऊसाइट जो सराउंडेड है वो फॉलिकुलर शीथ से सराउंडेड है। तो प्राइमरी ऊसाइट किसके अंदर है, प्राइमरी फॉलिकल के अंदर, ठीक है। आप लोग समझ गए। डिवीजन तो होता ही रहता है उगोनिया में, साथ साथ में इसके आसपास क्या होता है, लेयर्स भी डेवलप होना शुरू हो जाते हैं, तो उससे फॉलिकल बन जाता है। तो जहां पर उगोनिया से प्राइमरी ऊसाइट बन रहा था उसी दौरान आसपास फॉलिकल की जो लेयर्स होती है वो भी बन रही थी, तो इससे प्राइमरी फॉलिकल भी हमारा बन गया। तो प्राइमरी फॉलिकल के अंदर प्राइमरी ऊसाइट है, ठीक है। ये चीज आप लोग समझ गए। तो मैचुरेशन फेज के स्टार्टिंग में क्या होगा, प्राइमरी ऊसाइट्स जो होंगे वो होंगे प्राइमरी फॉलिकल के अंदर। तो ये जो हमारे प्राइमरी ऊसाइट है ये अरेस्टेड है हमारे प्रोफेज फर्स्ट में, मियोसिस फर्स्ट के प्रोफेज फर्स्ट में ये अरेस्टेड है, ठीक है। तो सिर्फ इतना ही डिवीजन तब तक हो पाता है और प्राइमरी ऊसाइट बन पाता है और वो होता है प्राइमरी फॉलिकल के अंदर।
ठीक है, अब देखो ये जो स्टेज होती है जहां पर प्राइमरी oocyte है प्राइमरी फॉलिकल के अंदर, तो इस तरीके की भी बहुत सारी फॉलिकल्स होती हैं। ठीक है, प्राइमरी फॉलिकल बहुत सारी प्रेजेंट होती है और ये जो मैंने अभी बताया ये जो इतनी प्रोसेस है ये फीटस में ही हो जाती है, यानी फीटल स्टेज में ही होती है ये प्रोसेस। तो फीटल स्टेज में प्राइमरी फॉलिकल बहुत सारी होती हैं, बहुत सारी होती हैं। ठीक है, कम से कम जो मैंने आपको बताया कि मिलियंस ऑफ क्या होती हैं, फॉलिकल्स होती हैं फीटस की ओवरी में, जो कि प्राइमरी फॉलिकल होते हैं जिनके अंदर प्राइमरी oocyte होता है। पर बहुत सारी फॉलिकल्स ये जो हैं, जब बच्चा जन्म ले लेता है उसके बाद जब तक वो मैच्योर होता है, सेक्सुअली मैच्योर होता है, प्यूबर्टी अटेन करता है, तब तक बहुत सारे डीजनरेट कर चुकी होती हैं प्राइमरी फॉलिकल्स और सिर्फ सिक्सटी टू एटी थाउजेंड बचती हैं। तो आप सोच रहे होंगे कि इतना ज़्यादा डीजनरेशन है ना, क्योंकि दो मिलियन ऑलरेडी थी एक ओवरी में और सिर्फ बचते हैं सिक्सटी टू एटी थाउजेंड, तो इसलिए बहुत ज़्यादा डीजनरेशन हो जाता है। ठीक है, तो ये बात आप लोग समझ गए। तो इस स्टेज में बहुत सारी फॉलिकल्स हमारी ओवरी में ऑलरेडी होती हैं। ठीक है, तो अब इतना तो हम लोग समझ गए, इसके अलावा अभी कोई चेंज नहीं होता मैच्योरिटी से पहले, ऐसे ही ये फॉलिकल्स बनी रहती हैं, बस फॉलिकल्स डीजनरेट होती हैं और कुछ ही बच पाती हैं, और ये ऐसे ही नॉर्मल इसी कंडीशन में रहती हैं जब तक कि मैच्योरिटी नहीं आती। जैसे ही वो जो फीमेल होती है वो सेक्सुअली मैच्योर हो जाती है, प्यूबर्टी अटेन कर लेती है, उसके बाद फिर क्या होता है, फिर हमारा जो मैचुरेशन फेज है उसका जो असली फेज है, ये जो असली, अ, हम कह सकते हैं काम है, वो शुरू होता है। ठीक है, तो वहां पे अब हम देखेंगे क्या चेंजेस हैं इसमें। ठीक है, अब हम देखेंगे क्या क्या चेंजेस होते हैं मैचुरेशन फेज में प्यूबर्टी के बाद। ठीक है, तो जब ये प्यूबर्टी हमारी अटेन हो जाती है, प्यूबर्टी, ठीक है, तो हम बोल सकते हैं एट प्यूबर्टी क्या होता है फिर इसमें हमारे पास क्या था, हम ये देखेंगे हमारे पास क्या था, प्राइमरी फॉलिकल थी। ठीक है, प्राइमरी फॉलिकल किस चीज, अ, क्या ले रही थी, मतलब क्या था उसके अंदर, प्राइमरी फॉलिकल के अंदर क्या था हमारा, प्राइमरी oocyte. ठीक है, प्राइमरी oocyte हमारा था जो कि किस चीज में अरेस्टेड था, वो था हमारा प्रोफेज फर्स्ट में अरेस्टेड, प्रोफेज फर्स्ट में अरेस्टेड था, प्रोफेज फर्स्ट के भी डाइकाइनेसिस में अरेस्टेड था। ठीक है, तो अगर आपने डिविजन्स पढ़े होंगे, पढ़े होंगे आपने मियोसिस, क्योंकि इलेवेंथ क्लास में इसका पूरा एक चैप्टर है सेल डिवीजन का, तो उसमें आपको पता होगा प्रोफेज में कौन-कौन सी स्टेजेस होती हैं। ठीक है, तो उसमें जो डाइकाइनेसिस स्टेज होती है उसमें अटक रहा है प्राइमरी oocyte, तो प्राइमरी oocyte अरेस्टेड है प्रोफेज फर्स्ट में, हम सिर्फ प्रोफेज फर्स्ट लेके चल रहे हैं। ठीक है, तो ये हमारी सीन है जब, जब ऑलरेडी हमारे पास ये सब चीजें हैं। ठीक है, और प्यूबर्टी के टाइम अब फिर क्या होगा, ये ऑलरेडी हमारे पास है, तो प्यूबर्टी के टाइम क्या होगा, अब चेंजेस होने शुरू होंगे। जो हमारा प्राइमरी फॉलिकल है उसके ऊपर क्या होगा, और भी जो लेयर्स हैं वो आनी शुरू होंगी। सबसे पहले प्राइमरी फॉलिकल जो है उसमें जो फॉलिकुलर लेयर्स है वो डिफ्रेंशिएट होना शुरू हो जाएंगी। ठीक है, और भी ज़्यादा वेल डिफाइन हो जाएंगी। तो एक लेयर होगी हमारी ग्रेनुलोसा। ठीक है, पहली जो लेयर होगी वो होगी हमारी ग्रेनुलोसा सेल्स की। तो इस तरीके से ग्रेनुलोसा सेल्स में क्या होती है, डिफ्रेंशिएट हो जाएंगी।
ठीक है। अब ग्रेनुलोसा सेल्स में ये डिफ्रेंशिएट होगी तो एक लेयर होगी हमारी ग्रेनुलोसा की, फिर थिका लेयर भी डेवलप होना शुरू हो जाती है। एक ग्रेनुलोसा से भी ऊपर की तरफ यानी बाहर की तरफ लेयर होती है जिसको हम लोग बोलते हैं थिका लेयर, वो भी डेवलप होना शुरू हो जाएगी। और ये जो स्टेज है जहां पर प्राइमरी फॉलिकल में ग्रेनुलोसा लेयर और थिका लेयर आ चुकी है, वो स्टेज फिर हमारी कहलाती है सेकेंडरी फॉलिकल, यानी अब प्राइमरी फॉलिकल से बन चुका है सेकेंडरी फॉलिकल। ठीक है बच्चों, प्राइमरी फॉलिकल से बन चुका है सेकेंडरी फॉलिकल। अब ये तो बात हुई फॉलिकल में चेंजेस की। अब क्या होगा, प्राइमरी oocyte का क्या होगा, तो वो चीज भी हम देखेंगे प्राइमरी oocyte का क्या होगा। ठीक है, तो प्राइमरी oocyte जो है उसमें भी मियोसिस फर्स्ट जो अरेस्ट हो गया था वो शुरू हो जाएगा। क्या हो जाएगा, शुरू हो जाएगा मियोसिस फर्स्ट भी। ठीक है, तो अब इसमें एक्चुअली होता क्या है, जब ये हमारा सेकेंडरी फॉलिकल बनता है तब तो प्राइमरी oocyte में कोई चेंज नहीं आएगा, सिर्फ सेकेंडरी फॉलिकल ही बनेगा। फिर जो हमारा सेकेंडरी फॉलिकल है उसमें कुछ ना कुछ चेंजेस होने शुरू हो जाएंगे। जो थिका लेयर है हमारी वो दो पार्ट्स में डिवाइड हो जाएगी, आउटर थिका और इनर थिका। ठीक है, यानी theca externa and theca interna, इस तरीके से। तो ये वाला चेंज होगा। एक तो सेकेंडरी फॉलिकल में क्या क्या चेंजेस होंगे, एक तो थिका एक्सटर्ना थिका इंटरना बन जाएंगे और एंट्रम कैविटी डेवलप होना शुरू हो जाएगी, यानी जो ग्रेनुलोसा सेल्स है वो कुछ फ्लूइड सिक्रेट करना शुरू कर देंगे, जिसकी वजह से एंट्रम कैविटी डेवलप होना शुरू हो जाएगी, एंट्रम कैविटी बन जाएगी। तो जब ये जो हमारा सेकेंडरी फॉलिकल है, जब इसमें थिका लेयर डिफरेंशिएट कर जाएगी और एंट्रम कैविटी बन जाएगी, तो अब ये सेकेंडरी फॉलिकल हमारी टर्चरी फॉलिकल बन जाएगी। क्या बन जाएगी, टर्चरी फॉलिकल। तो आप समझ गए, सेकेंडरी फॉलिकल से बनी हमारी टर्चरी फॉलिकल। जैसे ही टर्शरी फॉलिकल बनेगी वैसे ही हमारा जो प्राइमरी oocyte है उसमें डिवीजन स्टार्ट हो जाएगा और मियोसिस फर्स्ट दोबारा से रिज्यूम हो जाएगी, दोबारा से स्टार्ट हो जाएगी और मियोसिस फर्स्ट कंप्लीट हो जाएगी। ठीक है, मियोसिस फर्स्ट स्टार्ट भी होगी और कंप्लीट भी हो जाएगी और टर्शरी फॉलिकल के अंदर ही फिर डिवीजन कंप्लीट होने की वजह से हमें मिल जाएगा secondary oocyte and polar body. ठीक है, secondary oocyte and polar body. ठीक है, तो ये चीज हमें मिल जाएगी। तो ये चीजें क्या है, प्राइमरी oocyte से सेकेंडरी oocyte मिल गया और पोलर बॉडी मिल गया। ये किस में हो रहा है, टर्शरी फॉलिकल में। तो अब टर्शरी फॉलिकल में हमारे पास एक सेकेंडरी oocyte है और एक हमारी पोलर बॉडी है। तो सेकेंडरी oocyte भी हैप्लॉइड होते हैं और पोलर बॉडी भी हैप्लॉइड होती है। सेकेंडरी oocyte बड़ा होता है, पोलर बॉडी छोटी होती है। सेकेंडरी oocyte में ज्यादा साइटोप्लाज्म होता है, इसमें बहुत ज्यादा कम होता है। तो अगर ये हमारा oocyte है तो ये हमारी क्या होगी, इतनी छोटी होगी। ठीक है, क्या होगी, पोलर बॉडी। तो पोलर बॉडी क्या होती है, पोलर बॉडी में एक्चुअली क्या होता है, सिर्फ साइटोप्लाज्म कम होता है, क्रोमोसोम पूरा होता है। ठीक है, जो हैप्लॉइड सेट होगा ना, एक सेट होगा क्रोमोसोम का, वो पूरा होगा। ठीक है, ऐसा नहीं कि आधे अधूरे क्रोमोसोम्स होंगे, ऐसा नहीं होगा।
ठीक है, तो ह्यूमंस में पोलर बॉडी का कोई यूज नहीं होता है, ठीक है, अभी तक तो नहीं पता लग पाया। तो क्योंकि पोलर बॉडी क्या है कि आगे डिवाइड नहीं करती, तो इसलिए हमारा मेन फोकस रहता है सेकेंडरी ऊसाइट पे। तो पोलर बॉडी जो होती है फर्दर डिवाइड नहीं करती है, ठीक है, ये बाहर निकल जाती है फॉलिकल से और सिर्फ हमारा बचता है सेकेंडरी ऊसाइट। क्या बचता है? Secondary oocyte. Secondary oocyte क्या है हमारा? हैप्लॉइड कंडीशन है। तो यहाँ पर ये जो स्टेज है ये हमारी चल रही है टर्चरी फॉलिकल में, ठीक है, किसमें चल रही है? टर्चरी फॉलिकल में। तो बच्चों आप लोग समझ गए होंगे कि पहले प्राइमरी फॉलिकल और प्राइमरी ऊसाइट था, प्राइमरी से सेकेंडरी बना फॉलिकल, ठीक है, और सेकेंडरी से टर्शरी फॉलिकल बना और टर्शरी फॉलिकल में प्राइमरी ऊसाइट से सेकेंडरी ऊसाइट और पोलर बॉडी बन गए, ठीक है। तो ये तो बात हुई हमारे टर्शरी फॉलिकल की। अब टर्शरी फॉलिकल में हमारे पास सेकेंडरी ऊसाइट है, ठीक है। अब क्या होगा, ये जो हमारा टर्शरी फॉलिकल है ये और ग्रो करना स्टार्ट करेगा, साइज में बड़ा हो जाएगा, एंट्रम कैविटी वेल डिफ्रेंशिएट हो जाएगी, ठीक है। जो ग्रेनुलोसा सेल्स हैं वो भी अलग से दिखने लग जाएँगे, मतलब कि एक अलग स्ट्रक्चर बना लेंगे। जो हमारा, जो सेकेंडरी ऊसाइट है उसको एक साइड पुश कर दिया जाएगा और एक स्टॉक बन जाएगा, एक पेडिसल बन जाएगा ग्रेनुलोसा लेयर और हमारे, जो हमारा ऊसाइट है उसके बीच में, ठीक है। इस तरीके से बहुत सारे चेंजेस होंगे जिससे कि फिर जो फॉलिकल है वो फुली ग्रोन हो जाएगी और फॉलिकल टर्चरी फॉलिकल से ग्राफियन फॉलिकल या मैच्योर फॉलिकल बन जाएगी। क्या बन जाएगी? ग्राफियन फॉलिकल से मैच्योर फॉलिकल। अब ग्राफियन फॉलिकल के बनते ही सेकेंडरी ऊसाइट में भी क्या होगा, डिवीजन स्टार्ट हो जाएगा और मियोसिस सेकंड स्टार्ट हो जाएगा। ये तो हमने यहाँ पे मियोसिस फर्स्ट कंप्लीट किया, मियोसिस सेकंड स्टार्ट हो जाएगा और मियोसिस सेकंड के स्टार्ट होने की वजह से सेकेंडरी ऊसाइट से फिर हमें क्या मिल जाएगा बच्चों, हमें मिल जाएगा ओवम और secondary polar body. Secondary polar body ये वाली जो बच्चों थी हमारी पोलर बॉडी, ये प्राइमरी पोलर बॉडी थी, ठीक है। ये वाली जो पोलर बॉडी थी ये प्राइमरी पोलर बॉडी थी और ये जो अब हमें मिलेगी ये सेकेंडरी पोलर बॉडी मिलेगी। तो सेकेंडरी ऊसाइट में जब मियोसिस सेकेंड हो जाएगा तो यहाँ पे हमें क्या मिल जाएगा, ओवम मिल जाएगा और हमें मिल जाएगा सेकेंडरी पोलर बॉडी। तो सेकेंडरी पोलर बॉडी का कोई काम नहीं होता, तो सेकेंडरी पोलर बॉडी क्या होती है, बाहर निकल जाती है। तो अच्छा बच्चों एक चीज और इंपॉर्टेंट है कि अब ये जो सेकेंडरी, ये जो हमारे सेकेंडरी ऊसाइट से ओवम बना है, अभी भी ये डिवीजन कंप्लीट नहीं होता है, क्योंकि सेकेंडरी ऊसाइट में मियोसिस सेकेंड होता है और मियोसिस सेकेंड होने के दौरान ये जो ओवम होता है ये भी अरेस्ट हो जाता है। किसमें अरेस्ट हो जाता है? ये अरेस्ट हो जाता है हमारा जो हमारी एक स्टेज होती है मेटाफेज। तो जो हमारी मेटाफेज सेकेंड होती है, यानी मियोसिस सेकेंड की जो मेटाफेज सेकेंड है, ठीक है, मियोसिस सेकेंड की जो मेटाफेज है जिसको हम मेटाफेज सेकेंड बोलते हैं, वहाँ पर ये ओवम अरेस्ट हो जाएगा। तो आप समझिए जैसे ही ग्राफियन फॉलिकल बना तो सेकेंडरी ऊसाइट में मियोसिस स्टार्ट हो गई, मियोसिस सेकेंड स्टार्ट हो गई, जिससे कि एक पोलर बॉडी बन गई और एक ओवम बन गया। पर ये अभी भी पूरी तरीके से डिवाइड नहीं हुआ है, यानी मियोसिस सेकेंड पूरी तरीके से कंप्लीट नहीं हुआ है। तो अब क्या हुआ है यहाँ पे, पूरी तरीके से कंप्लीट नहीं हुआ है, क्या हुआ है, मियोसिस सेकेंड में ये मेटाफेज सेकेंड पे अटक गया है ओवम।
ऐसा क्यों हुआ है? क्योंकि ग्राफियन फॉलिकल में क्या होता है, ऐसे फैक्टर्स सिक्रीट होते हैं जिनको हम लोग बोलते हैं मेटाफेज प्रमोटिंग फैक्टर। क्या बोलते हैं? मेटाफेज प्रमोटिंग फैक्टर, जिस वजह से मेटाफेज से आगे ही नहीं बढ़ पाता है डिवीजन। मेटाफेज प्रमोटिंग फैक्टर का इतना ज्यादा कॉन्सेंट्रेशन होने की वजह से जो डिवीजन आगे नहीं बढ़ पाता है और ओवम जो है वो मेटाफेज सेकंड में अरेस्ट हो जाता है, ठीक है। अब इसी स्टेज में ओवम जब ये मेटाफेज सेकंड में अरेस्टेड है, इसी स्टेज में ओव्यूलेशन हो जाएगा और जो ग्राफियन फॉलिकल है उससे ये जो ओवम है ये बाहर निकल जाएगा। क्या हो जाएगा? ओव्यूलेशन हो जाएगा और सेकेंडरी जो हमारा मतलब ये ओवम है ये ग्राफियन फॉलिकल से बाहर निकल जाएगा, ठीक है। अब बाहर निकल के कहाँ पहुंच जाएगा? एम्प्यूला इस्थमस जंक्शन में पहुंच जाएगा, यानी कि किस में पहुंच जाएगा? फेलोपियन ट्यूब में पहुंच जाएगा, एम्प्यूला इस्थमस जंक्शन में पहुंच जाएगा। और वहां पर जब स्पर्म आएंगे तो स्पर्म के आने के बाद ये जो हमारा ओवम है ये रिज्यूम कर पाएगा अपने डिवीजन को, ठीक है। क्यों ऐसा क्यों होता है? क्योंकि स्पर्म के आने के बाद जो मेटाफेज प्रमोटिंग फैक्टर होता है वो तो क्या होता है, डिसोशिएट हो जाता है और एनाफेज प्रमोटिंग फैक्टर बनने लगता है। एनाफेज प्रमोटिंग फैक्टर बनने की वजह से एनाफेज आ जाता है और उस तरीके से जो डिवीजन है वो पूरा हो जाता है, ठीक है। तो स्पर्म के आने से डिवीजन रिज्यूम होता है और फिर पूरी तरीके से मियोसिस सेकंड कंप्लीट हो जाता है। तो स्पर्म के आने की वजह से ये जो ओवम होता है वो अपने जो स्टेज होती है, यानी कि जो अपनी डिवीजन होता है उसका कंप्लीट कर पाता है, ठीक है। तो फिर डिवीजन कंप्लीट हो जाता है और फिर ये एक fully grown ovum, fully divided ovum या ओटिड बन जाता है। और उसके बाद क्या होता है, फिर इसका जो न्यूक्लियस होता है और जो स्पर्म का न्यूक्लियस होता है वो फ्यूज कर जाता है आपस में, और फ्यूज करने से क्या होता है, फिर जाइगोट बन जाता है। तो ये आपको बात ध्यान रखनी है, ठीक है। ये कुछ इंपॉर्टेंट इवेंट्स हैं हमारे किसके, oogenesis के। तो इस तरीके से oogenesis से जो हमें प्रोडक्ट्स मिलते हैं वो हमें मिलता है फिर एक ओवम और सेकेंडरी पोलर बॉडी, ठीक है। तो इस तरीके से होता है। तो ये जो प्रोसेस होती है ये होती है हमारे oogenesis की, ठीक है। तो अब आपको इसके जो इवेंट्स है वो याद रखने हैं कि कैसे कैसे कौन कौन से स्टेज में क्या होता है। आप चाहें तो oogenesis को थोड़ा सा और सिंपल कर सकते हैं अपने समझने के लिए। काम कर सकते हैं, फॉलिकल्स को साइड में रख के आप सिर्फ ये देखें कि ऊसाइट कैसे डिवाइड करें, उसके बाद फॉलिकल को आप बाद में ऐड ऑन कर सकते हैं, क्योंकि कई बार फॉलिकल को ऐड करने से मतलब पढ़ते टाइम पे थोड़ा कंफ्यूजन हो जाता है। अगर फॉलिकल के बारे में आपको नहीं पता है कि फॉलिकल कैसे कैसे डिवाइड करते हैं, क्या क्या उसमें चेंजेस होते हैं, तो इस पे मैं ऑलरेडी एक वीडियो बना चुकी हूँ, ठीक है। तो आप वो वीडियो जाकर जरूर देखिए, जिसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, ठीक है। जहां पर मैंने ओवरी के बारे में बताया हुआ है, तो वहाँ पे फॉलिकल के डेवलपमेंट के बारे में मैंने डिटेल में पढ़ाया है, तो आप वो जाकर जरूर देखें, ठीक है। तो आज के लिए सिर्फ इतना ही। ये जो सब टॉपिक है ये हम कवर कर चुके हैं oogenesis का। अब नेक्स्ट वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे हार्मोनल कंट्रोल oogenesis का, कि किस तरीके से हार्मोन कंट्रोल करते हैं oogenesis की प्रोसेस को, ठीक है बच्चों। तो आज के लिए सिर्फ इतना ही। मैं उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करें, शेयर करें और एप्लीका World को सब्सक्राइब करें।